कि आपने देश की जनता को कितना बड़ा धोखा दिया है, अगली बार आपको ये देश की जनता पलट देगी। देश में आदरणीय MODI जी ने सिर्फ हाहाकार मचाया है, तबाह कर दिया पूरे देश को, बेरोजगार कर दिया पूरे देश को, बहन बेटी को बेइज्जत कर दिया। कि आदरणीय MODI जी ने जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा दिया था वो सच्चा था या झूठा था? भाजपा से, भाजपा के नेताओं से बेटियों को बचाना बड़ा मुश्किल हो रहा है।
पहली
बेटियों को किस प्रकार वो नोच नोच के खाने का प्रयास कर रहे हैं। और सच्ची बात बताऊं आपको, हाँ। सच्ची बात यह है कि आदरणीय MODI जी इस भारत के सबसे करप्ट प्रधानमंत्री हैं। उसी मणिपुर में देश की बेटियों की आवाज़ उठाई जा रही थी, बहन बेटियों की इज्जत मणिपुर में नगन परेड और न जाने क्या क्या, जब उनकी आवाज़ उठाई जा रही थी, अविश्वास प्रस्ताव लाया जा रहा था, उस समय भी आदरणीय MODI जी दांत फाड़ के हंस रहे थे। अरे किसी के यहाँ पे मैयत में भी जाते हैं, वहाँ पे भी क्या करते हैं, वहाँ पे भी आदमी रो नहीं सकता तो कम से कम रोने जैसी शक्ल तो बना लेता है। आदरणीय MODI जी ने तो सारी सीमा लांग दी। कहते हैं कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और वो, वो बेटी की जहाँ आवाज़ उठ रही है उसमें दांत फाड़ के हंस रही है। आदरणीय MODI जी को तो प्रधानमंत्री पद पर रहने का हक नहीं है। मणिपुर सरकार का इस्तीफा क्यों नहीं लिया, बर्खास्त क्यों नहीं करी? आज दीदी MODI सरकार बेलगाम हो चुकी है। आदरणीय MODI जी का जो देश नीति है वो बहुत गलत है और देश नीति गलत होने के कारण MODI जी को इस्तीफा देना चाहिए। MODI जी को देश की प्रधानमंत्री की कुर्सी पे बैठने का हक नहीं है।
नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी और आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. अभी हमारे साथ मौजूद हैं सुभाष चंद्र कश्यप, जो सोशल इश्यूज पे काफ़ी बात करते हैं, सरकार को घेरते हैं, जो भी सरकार की कुरीतियां हैं, सरकार की गलतियां हैं, उसको मीडिया के सामने रखने का काम करते हैं। क्या कहेंगे, मणिपुर में अब शांति बहाल हो रही है?
दीदी सबसे पहले तो मैं ये कह देता हूँ, मैं सरकार को घेरने का काम नहीं करता। जो सरकार गलत काम कर रही है, जो देश की जनता को धोखा दे रही है और जो देश की जनता को वादा करके सरकार बनी है, मैं उन कमियों को, उन बातों को सरकार तक पहुंचाने का प्रयास करता हूं कि आपने देश की जनता को कितना बड़ा धोखा दिया है, अगली बार आपको ये देश की जनता पलट देगी।
हम्म। वो सबसे बड़े राष्ट्रभक्त हैं, जनता के लिए काम करने वाले पहला ऐसा प्रधानमंत्री है जो 24-24 घंटे जनता के लिए काम करता है।
देखिए दीदी, आदरणीय MODI जी 24 घंटे काम करते हैं, शायद आ, मैं तो नहीं मान सकता। हाँ, 18 घंटे वो काम करते हैं ये मैं मान लूँगा, क्योंकि 6 घंटे तो एक आदमी को दिन में सोना भी चाहिए, अगर वो नहीं सोएगा तो वो पागल हो जाएगा। तो दीदी आदरणीय MODI जी 18 घंटे की मैं बात करता हूँ, आदरणीय MODI जी अगर 18 घंटे भी काम करते हैं तो मैं उनसे हाथ जोड़ के निवेदन करता हूँ कि 18 घंटे MODI जी आप काम ना करें। देश की जनता 140 करोड़ की जनता है, उन्हें सिर्फ 8-8 घंटे काम दे दीजिए। आपके 18 घंटे की बजाय 140 करोड़ से देश के लोगों को 8-8 घंटे से गुना कर लीजिए, कितने अरबों खरबों घंटे काम हो जाएगा, ज़्यादा काम हो जाएगा आठ अट्ठारह घंटे की बजाय।
ज़्यादा काम हो जाएगा। क्या लगता है देश का विकास हुआ कि नहीं?
देखिए दीदी, जब से आदरणीय MODI जी आए हैं, पाकिस्तान और चीन को थोड़ा सा कंट्रोल ज़रूर किया गया है, लेकिन अगर देश की बात करूँ दीदी, देश में आदरणीय MODI जी ने सिर्फ हाहाकार मचाया है, तबाह कर दिया पूरे देश को, बेरोजगार कर दिया पूरे देश को, बहन बेटी को बेइज्जत कर दिया। ये सब आदरणीय MODI जी के कार्यकाल में हो रहा है। जहाँ पे सरकार भाजपा की है, मणिपुर देख लो, जहाँ पे सरकार केंद्र सरकार MODI जी के खुद नेतृत्व में है, जहाँ पे भी भाजपा की सरकार है। 2018 में दीदी मैंने एक अभियान चलाया था बागपत जनपद में, मेरा बागपत जनपद है, मैंने अभियान चलाया था बेटी बचाओ अभियान चलाए भाजपा सरकार, बेटी छिपाओ अभियान चलाए भाजपा सरकार। और दीदी मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि वो खबरें पंजाब केसरी में भी छपी थी 2018 में, और वो आज सच हो रही है। भाजपा से, भाजपा के नेताओं से बेटियों को बचाना बड़ा मुश्किल हो रहा है।
पहली सरकार है जो बेटियों के लिए, महिलाओं के लिए सबसे सुरक्षित सरकार है और ज़्यादा सोचती है महिलाओं के लिए।
देखिए दीदी, आदरणीय MODI जी ने एक नारा दिया था, बेटी बचाओ बेटी पटाओ, सॉरी पढ़ाओ। अब मैं ये नहीं समझ पाया कि आदरणीय MODI जी ने जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा दिया था वो सच्चा था या झूठा था। आदरणीय MODI जी के जितने भी सांसद है पार्टी के या उससे संबंधित एनडीए के सांसद विधायक हैं, उनकी हालत देख लो, बेटियों को किस प्रकार वो नोच नोच के खाने का प्रयास कर रहे हैं। और जब उनके खिलाफ कोई कार्रवाई होती है तो वो अपनी जिम्मेदारी भी नहीं लेते, और कई बार तो मीडिया के लोगों को ही वो धक्के मार के उनके माइक तक तोड़ के गाड़ी में। जी दीदी, बृजभूषण की ही बात कर रहा हूँ, और इसके अलावा कुलदीप सेंगर साहब भी है और भी बहुत सारे भाजपा के नेता है और सांसद है, मैं बहुत सारे लोगों की बात कर रहा हूँ।
बृजभूषण की बात कर रहे हैं आप।
और आदरणीय MODI जी ऐसे नेता है कि भाजपा की अगर कोई भी बात जनता में आती है तो उसको क्या है कि वहीं पे ही दबा देते हैं, दबवा देते हैं। जब जनता की, जनता की आवाज़ को, अपराधों को,
जब प्रधानमंत्री ने भाषण दिया था, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, मतलब भ्रष्टाचार को जड़ से ख़त्म कर देंगे, चाहे उनकी ही पार्टी का कोई भ्रष्टाचारी क्यों ना हो, उसको भी सज़ा दिलाएंगे। मिली सज़ा?
दीदी सबसे पहला तो आदरणीय MODI जी का ही ले लो। आदरणीय MODI जी की पार्टी तो बहुत बाद की बात है। आदरणीय MODI जी ने भले ही कहा मैं ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, आदरणीय MODI जी ना कभी भूखे थे ना कभी भूखे रहेंगे। सुबह से लेकर शाम तक पता नहीं क्या क्या खाते हैं, रोटी खाते हैं, दाल खाते हैं, सब्जी खाते हैं, कचौड़ी खाते हैं, बादाम खाते हैं और बहुत सी हर चीज़ खाते हैं। और बताओ सच, और सच्ची बात बताओ आपको, हाँ।
घोटाले,
सच्ची बात यह है कि आदरणीय MODI जी इस भारत के सबसे करप्ट प्रधानमंत्री हैं।
वो देश के सच्चे राष्ट्रभक्त हैं।
नहीं नहीं दीदी, नहीं नहीं, मैं ये नहीं कहता कि वो राष्ट्रभक्त नहीं है, राष्ट्रभक्त तो हैं, लेकिन उनके मन में, सच्चे मन में राष्ट्रभक्ति नहीं है, सिर्फ दिखावा राष्ट्रभक्ति है, सच्चे मन में राष्ट्रभक्ति नहीं है। आपको दीदी दीदी सुनो सुनो, आप आप एक बात बताओ, संसद भवन में जब पहली बार आदरणीय MODI जी गए थे, माथा टेक के गए थे, गए थे, सबने देखा, पूरे मीडिया ने कवरेज करा, MODI MODI चिल्ला के बोल रहे थे।
दिखावा कहाँ है? कैसे दिखावा बोल रहे हैं आप?
लेकिन जब उसी मणिपुर में देश की बेटियों की आवाज़ उठाई जा रही थी, बहन बेटियों की इज्जत मणिपुर में नगन परेड और न जाने क्या क्या, भाई और बाप के सामने इक्कीस साल की लड़की के साथ गंदी हरकत और उन, उन दोनों की हत्या और बाद में बेटी की भी हत्या, जब उनकी आवाज़ उठाई जा रही थी, अविश्वास प्रस्ताव लाया जा रहा था, उस समय भी आदरणीय MODI जी दांत फाड़ के हंस रहे थे। दीदी बात समझिए मेरी बात को। अरे किसी के यहाँ पे मैयत में भी जाते हैं, वहाँ पे भी क्या करते हैं, वहाँ पे भी आदमी रो नहीं सकता तो कम से कम रोने जैसी शक्ल तो बना लेता है। आदरणीय MODI जी ने तो सारी सीमा लांग दी। कहते हैं कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और वो, वो बेटी की जहाँ आवाज़ उठ रही है उसमें दांत फाड़ के हंस रही है। आदरणीय MODI जी को तो प्रधानमंत्री पद पर रहने का हक नहीं है। मैं दिल्ली के JANTAR MANTAR पे आज इक्कीस अगस्त 2023 को क्यों आदरणीय MODI जी का इस्तीफा मांगने के लिए आऊँ? क्यों? क्योंकि इसलिए क्योंकि आदरणीय MODI जी ने देश की बेटियों को, देश की आधी आबादी को बेइज्जत किया है। उनकी आवाज़ जहाँ उठनी चाहिए थी, जहाँ उनकी आवाज़ उन्हें खुद उठानी चाहिए थी, आज देश के लोग उठा रहे, वो उनकी आवाज़ भी नहीं सुन रहे। और संसद में भी
बोला तो था MODI ने, बोला था ना कि हाँ दुख हुआ है, इस पर कार्रवाई की जाएगी। अब कह रहे हैं कि मणिपुर में शांति आ रही है।
दीदी देखिए, अगर मेरे साथ कोई गंदी हरकत हो जाए, मुझे दुख हो जाए, डॉक्टर भी कह देगा भाई मुझे खेद है, तुझे बहुत दुख हो रहा है। ये बात नहीं चलती दीदी, आप समझिए मेरी बात को। एक देश के प्रधानमंत्री हैं वो, और देश के प्रधानमंत्री इस प्रकार से अगर ये काम करेंगे तो वो ठीक नहीं है, ठीक नहीं है दीदी। वो खाली खेद करने से काम नहीं चलता, जिम्मेदारी लेनी पड़ती। प्रधानमंत्री है वो, वो मेरे जैसे कोई टपोरी गली के नॉर्मल छोटे मोटे नेता नहीं है, समाज सेवी नहीं है, वो देश के प्रधानमंत्री की कुर्सी पे बैठे हैं, उन्हें जिम्मेदारी लेनी चाहिए। जिम्मेदारी लेके मणिपुर में जो तीन महीने से आग लग रही है, जाति हिंसा हो रही है, बेटियां बेइज्जत हो रही है, उनकी जिम्मेदारी लेके उन्हें रोकना चाहिए था। दिल्ली में क्या हुआ, चार दिन तक दिल्ली चली, फोर्स समय पे नहीं भेजते। दिल्ली में भी इंटेलिजेंस का एक ऑफिसर मारा गया 2020 के दंगों में। मणिपुर में कारगिल योद्धा की घरवाली उसके साथ बेइज्जती करी गई, आखिर पुलिस की गाड़ी से निकाल के करी गई। आदरणीय MODI जी को क्या ये सब चीज़ें पता नहीं चली? अगर पता चली है तो उन्होंने, उन्होंने मणिपुर सरकार का इस्तीफा क्यों नहीं लिया, बर्खास्त क्यों नहीं करी? आज दीदी MODI सरकार बेलगाम हो चुकी है और इस बेलगाम को 2024 में
अच्छा, हिंदुओं को संरक्षण मिल रहा है, मुसलमानों का नट टाइट हो रहा है, इससे इससे खुश है हिंदू।
दीदी एक बात बताओ, आ, ए, मुसलमान क्या देश के नागरिक नहीं है?
वो तो हिंदू राष्ट्र बना रहे हैं।
भाई आप एक काम, भाई आप एक काम कर दो ना, या तो मुसलमानों को देश से बाहर कर दो या फिर उन्हें हिंदू बना दो।
हम्म।
इस प्रकार से
हिंदू राष्ट्र बना तो रहे हैं इसीलिए।
भाई, लेकिन धर्म तो उनका फिर भी वही रहेगा, क्या फायदा हुआ?
हम्म। तो आप चाहते हैं मुसलमानों को हिंदी में हिंदू में घर वापसी करा दिया जाए सबका?
दीदी मैं क्या कह रहा हूँ, मेरी बात को भूल जाओ।
हम्म।
आदरणीय MODI जी क्या कह रहे हैं उन पे गौर करिए। आदरणीय MODI जी अगर कह रहे हैं कि ये कहानी वो कहानी, आप उन पे ध्यान दीजिए। और आदरणीय MODI जो देश में कर रहे हैं वो ठीक नहीं कर रहे। आदरणीय MODI जी का जो देश नीति है वो बहुत गलत है और देश नीति गलत होने के कारण MODI जी को इस्तीफा देना चाहिए। MODI जी को देश की प्रधानमंत्री की कुर्सी पे बैठने का हक नहीं है।
उन्होंने कहा कि पहली बार जनता ने देखा काम हमारा, हमने अच्छा काम किया, इसलिए दूसरी बार जनता लाई है और तीसरी बार फिर लाएगी, हम अगले साल फिर आएंगे।
दीदी 2014 में जिस प्रकार MODI जी भाषण देते थे उनसे लगता था कि आदरणीय MODI जी कुछ अच्छा करेंगे, लेकिन आदरणीय MODI जी ने जो पिछली सरकारों ने देश का सिस्टम धीरे धीरे से ही बनाया, आदरणीय MODI जी ने उसको भी छिन्न भिन्न कर दिया। और, और क्या कहूँ दीदी, देश को तरक्की की राह पे ले जाने की बजाय नोटबंदी कर दी, और नोटबंदी भी वो भी बिना तैयारी के, लगभग डेढ़ सौ लोग मरे दीदी उसमें, उनकी जिम्मेदारी किसी ने ली है?
हम्म। काला धन वापस लाना था।
आदरणीय MODI जी ने कहा था कि मेरी गलती निकल जाए, गलती कितनी निकाले दीदी, अब वो इस्तीफा भी नहीं दे रहे, फांसी तो किस कौन देगा आदरणीय MODI जी को? हम तो सिर्फ उनसे इस्तीफे की मांग कर रहे हैं। बहुत गलतियां करी है MODI जी ने, सिर्फ इस्तीफा दे दीजिए आदरणीय MODI जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद होगा। ये देश की जनता बहुत गुस्से में है और इतनी गुस्से में है आदरणीय MODI जी, जिस दिन आप देश के प्रधानमंत्री की कुर्सी से उतरोगे देश की जनता रह रह के गालियां देगी, गालियां, सच बोल रहा हूँ, ये मत सोचना आदरणीय,
प्रधानमंत्री के लिए ऐसे शब्द शोभनीय नहीं है।
मैं MODI जी को नहीं बोल रहा हूँ, मैं MODI जी को बोल भी नहीं सकता, MODI जी तो हमारे देश के प्रधानमंत्री है। मैं तो उस व्यक्ति को बोल रहा हूँ जो झूठा है, जिसने झूठ बोल के देश की जनता को गुमराह करके देश की कुर्सी हथियाई है।
तो आपने साफ तौर पर सुना किस तरीके से जो है जनता गुस्से में है और प्रधानमंत्री की काफ़ी बातों से जो है जो जुमलेबाजी और झूठी बातें हैं जिससे आप जनता जो है समझ चुकी है कि ये क्या जुमलेबाजी का खेल चल रहा है। बाकी पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिए। कैमरामैन तोहिद के साथ ब्यूटी गिरी, JANHit AWAZ.